हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और JUSTEV के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे Automobili Pininfarina hyper EV के बारे में। ये एक luxury electric vehicle है जिसका मैन्युफैक्चर सेटअप है यहाँ पर हेडक्वार्टर्स Munich में, जो है Germany में, और कंपनी का एक डिज़ाइन फैसिलिटी और ऑफिस है ट्यूरिन इटली में। और इनकी जो पहली कार है Battista hypercar, जिसका नाम उनके फाउंडर के पीछे रखा गया है, वो प्रोड्यूस की गई थी 2020 में। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो मैं आपके सामने लेके आना चाहता हूँ वो ये है कि ये जो कंपनी है it's a subsidiary of India's Mahindra and Mahindra. Now that's a proud moment for we all Indians. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल में देखेंगे कि भाई ये क्या कैसी कार है और इतनी हाई प्राइस के ऊपर ये क्यों लॉन्च हो रही है। दोस्तों Automobili Pininfarina के पार्टिसिपेशन जो उन्होंने यहाँ पर किया था Monterey car week के अंदर, वहां पर इन्होंने लॉन्च किया ultra-exclusive Battista Anniversario, और यहाँ पर पब्लिक में पहली बार इन्होंने ये कार को अनवील किया है। सिर्फ 150 कार यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी और उसी में से स्पेसिफिकली 5 कार तो एनिवर्सरी सेलिब्रेशन के लिए लॉन्च की जा रही है। और ये जो व्हीकल है इसके अंदर आपको मिलते हैं माइंड बॉगलिंग 1900 हॉर्स पावर और 2300 Nm का torque, और उसी के साथ साथ आपको मिलता है quad-motor powertrain हर एक सिंगल टायर के लिए। इस कार की स्पीड की अगर हम बात करते हैं तो 0 टू 100 की स्पीड आपको मिलती है सिर्फ 2 सेकेंड्स में। Now that's super mind, it looks like probably you're going in a rocket. और 0 to 300 kilometers per second की स्पीड आपको मिल जाती है 12 सेकेंड्स में। और अगर हम बात कर रहे हैं 300 किलोमीटर पर आवर, तो इस व्हीकल की टॉप स्पीड है 350 kilometers per hour. Now that's super crazy, especially this is an electric vehicle. और इसके अंदर आपको मिलता है 120 किलोवाट आवर का बैटरी पैक, और यहाँ पर the Hyper EV is probably claiming to have a range of 500 kilometers और charging speeds are around 180 kilowatt. अब यहाँ पर आप इसको अपने स्टैंडर्ड कोई भी एवरेज EV से इसे कंपेयर ही मत कीजिए। इनफैक्ट टेस्ला भी बहुत ही सस्ती दिखेगी इसके बिल्कुल सामने। यहाँ पर ये जो luxury EV है इसका टारगेट है सिर्फ कोई कुछ स्पेसिफिक लोग जिनके लिए पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है, but it's more about bragging और you can say show off. And we are talking about very limited vehicle sale where just 150 vehicles would be manufactured. और ये व्हीकल इक्वली डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी यूएस में, यूरोप में and rest of the world, and would be available from early 2022 at a price of 1.7 million pounds, which रफली comes down to 17.5 crores. ये जो हाइपर जीटी है ये इक्विप्ड है light weight carbon body work के साथ, जिसके साथ साथ आपको मिलता है फोर्ज्ड एल्यूमिनियम अलॉय व्हील्स और ब्लैक लेदर कैबिन और उसी के साथ साथ काफ़ी इंटरेस्टिंग लग्जरी फीचर्स आपको इस वीडियो गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। ज़्यादा कोई डिटेल्स हमारे पास नहीं है, बट देन डेफिनेटली यहाँ पर अगर कोई खरीदना चाहेगा तो it could be Ambani, Tatas, Adanis, जो लोग खरीद के इस गाड़ी को इंडियन रोड्स के ऊपर चलाएंगे। आपके क्या थॉट्स है दोस्तों? सबसे बड़ी बात तो ये है कि भाई 17.5 करोड़ की एक electric vehicle, what are your thoughts by just listening to the price of this hyper EV? That's it दोस्तों, ये था एक सुपर क्विक अपडेट। मुझे लगा कि ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि this is coming from Mahindra and Mahindra, और आने वाले दिनों में जब इस टाइप के न्यूज़ बड़े हो जाते हैं तब हमें पता चलता है कि भाई did really Indian company own these kind of cars और कंपनी। तो दैट्स अ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको जानना चाहिए। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं आपसे मिलता हूँ हमारे अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।